और अब अगली बड़ी खबर का रुख करते हैं। मिचौंग तूफान का खतरा अभी टला नहीं है, इसलिए पूर्वी तट के सभी राज्यों और इलाकों को अभी अलर्ट मोड पर रखा गया है।
मिचौंग तूफान ने आंध्र प्रदेश के तट को लगभग एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हिट किया। तूफान के बाद तेज बरसात ने आंध्र के कई शहरों को डुबो दिया, जगह जगह पानी भर गया। भारी बरसात की वजह से शहर के कई इलाकों में पानी भर गया, जिससे लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा। शहर के कई इलाकों में पेड़ धराशायी हो गए, जिससे ट्रैफिक जाम लग गया। कई जगहों पर तो सड़कें पानी के सैलाब में बह गई। चक्रवाती तूफान मिचौंग के चलते चेन्नई में आज भी स्कूल बंद रहेंगे। प्रदेश सरकार ने तूफान के असर को देखते हुए नौ जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी किया है।
और देखिए, मध्य प्रदेश के राजगढ़ में पांच साल की मासूम जो कि बोरवेल में फंसी थी, नौ घंटे के बाद सुरक्षित रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ।
मध्य प्रदेश के राजगढ़ में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक पाँच साल की बच्ची के बोरवेल में गिरने की खबर सामने आई, जिसके बाद बच्चे को बचाने के लिए जिला प्रशासन, एस डी आर एफ और एन डी आर एफ की टीम युद्ध स्तर पर रेस्क्यू कार्य में जुट गई। रेस्क्यू टीम की मदद से बोरवेल में फंसी पाँच साल की मासूम को घंटों के बाद सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया, जिसके बाद रेस्क्यू टीम ने राहत भरी सांस ली और बच्चे के परिजनों के चेहरे पर रौनक वापस लौटी। आपको बता दें कि रेस्क्यू कार्य के लिए पोकलैंड मशीन और छह जे सी बी मशीन मंगाई गई थी, जिसके बाद बोरवेल के पास खुदाई का काम शुरू किया गया। इस दौरान बोरवेल के गड्ढे से बच्चे को लगातार ऑक्सीजन दिया जाता रहा। दूसरी ओर राजगढ़ के पिपलिया रसोड़ा गांव में बच्चे के परिजनों के साथ साथ पूरा गांव बच्चे की सलामती के लिए प्रार्थना करता रहा। उसके सकुशल बाहर निकलने की कामना की जा रही थी। पच्चीस से तीस फीट की गहराई से बच्चे को बाहर निकालना आसान काम नहीं था, लेकिन रेस्क्यू टीम की सूझबूझ और प्रशासन के कुशल कार्य ने इस ऑपरेशन को नौ घंटे में सफल बना दिया, जिसकी प्रशंसा की जा रही है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
A B P news आपको रखे आगे।